हस्प्टाल चों जियोंदे किमे मुडिये दा अगला अंग तर्खान लकडी चोंदा यते डॉक्टर बिमारी रिगवे दानुसार अगला लेख है रोगान दा माया जाल वर्तमान जीवन शेलीच मनुख पहले तोई इनने रोगानल किरिया है कि उनुँ होर रोगान दी कोई जरूरत ही नहीं है पर साड़े समाज दे ने कान शक्ती शाली उद्योग जाई हान जिड़े मनुख नुँ नवे रोगान दा तोफा देंच जुटे होई हान मनुख नुँ लगातारे प्रोसाद वाया जान दा है कि उनुँ कोई रोग है जिदा इलाज होना बेहद जरूरी है इस कोशिश नुँ डिजीज मैजरिंग दा ना दिता गया है डिजीज मैजरिंग एक तंदुस्त व्यक्ती दे मांच एक पै पैदा कर देंदी है क्यों किसे न किसे रोग डाल ग्रसत है जिदा व्यक्ती निकिया मुटियां बिमारियां जिमें खंग, जुकाम वगएरा नल पीड़त है उन्हों एसास कराया जान दा है कि जिमें उन्हों कोई प्यंकर रोग लग लगया होए जिदा इलाज होना सौफी सदी जरूरी है इस रण निती नू रे माइनिहान इयोना हेत ते डेविड हैंडरी ने ब्रिटिश मेडिकल जरनल विच कार्पोरेट कंस्ट्रक्शन ओफ डिजीज दना देता है इना अनुसार रोगां बारे चूठियां ते पुलेखा पाउतार नमा परचारत कीतियां जान दियां हान ताके तंद्रोस्त लोकानों बिमार दसके बहुत सारा पैसा बनाया जा सके एही कारण है के दुवाई कंपनियां नमिया नमिया बिमारियां ते उना दियां दुवाईयां बढा के अपने गाकां दी गिंती वदान लई सरगरम रूप्ट काम कार रहे हैं हान। छेती लिस्ट्रीन दे खोजी डॉक्टर जोजेफ लारेंस लिस्टर ते जातन भी लेंबरेट इनुएक फर्ष साफकरन वाले क्लीनर ते सुजाक रोग दे लाज दे रूप्ट वर्त रहे सन। उनी सो वीदे दहके तक लंबाट फार्मसिल कंपनी लिस्ट्रीन निर्माता नू विश्वास हो गया कि उनानू एक एलाज मिल गया है। उन जरूरत सी तक एवल बिमारी दी ते एक नमी बिमारी पैदा किती गे जिदा नास हैलिटोसिस रख्या गया। हैलिटोसिस मौन दी बदभू वास्ते एक असपष्ट मेडिकल टर्म सी। जिस बारे बहुत कटए लोकानों जानकारी सी। इसत्यारा नाई लिस्ट्रेन नू हैलिटोसिस दे कोई के एलाज दे रूप से दरसाया गया। इस्तियार देन वालयाने हैलिटोसिस नुहीं कजई बिमारी दस्या जो किसे भी व्यक्ती दे कैरियर रमैंस दे विहारेक जीवन चा सफलता दा कारण बन सक दिया है। उनुह हरेक पावना विहार आदत्ते मूड़ दी तब दिली नुएक बिमारी जा विकार दी रूट दर सोना पाएगा जेस्ता रसाइनिक इलाज जुरूरी होएगा। पावना विहार आदत्ते मूड़ दी रूट दिया है। उना नुँ लगदा है मैंनु फलाणी फलाणी बिमारी है। तेरा आपदा शुकर है कि फलाणी फलाणी दवाई सिर्फ मेरे लेही बणी है। अपने किसे प्यारे दी मौत तो बाद पुराणे नितनेमच केवल दो हफ्ते आंच वापस ओना कदे भी संभव नहीं है। दुख जा शोक एक निजी अन्भव है। पा बहुते लोकां विट शोक दी मियाद दो तो लेके छे मिने जा कदे कदे ओतो विवाद हुई हुन दी है। साड़े बेहद प्यारे दी मौत तो पिछों शोक मनाण दी है एक सदारन मियाद जम परकिरिया है। लेकिन American Psychiatric Association APA इस परकार दे शोक जा गम नो एक मानसिक रोगदा जामा पहनाओन वाली है। जिस नाल डॉक्टरा नो उच्छा मिले के दो हफ्तेयां तो वद समय दे शोक नो एक मानसिक रोगदा ना दे सकन। शोक नो एक मानसिक रोगदा सेटिफिकेट देन नाल एक दवाई नाली ठीक किता जान वाला जाम बिल बनाओन वाला रोग बन जाएगा। फिर एक एक इन्शेरंस कंपनी रहें कलेम किता जा सकेगा ते सेथ रिकॉर्ड विज एक कलंक दे रूच चलकता रहेगा। American Psychiatric Association दे परवावित वर्गी करन दे अनुसार दो हफ्तियांत वाद मनाय जानवाले शोक नो एक मानसिक रोग दे रूप विट डागनोस्टिक दे स्टेस्टिस्टिकल मैनूल दे अगले अंक च शामल कर लिया जाएगा। Diagnostic Manual दे अडिशन चार, DSM-4 दे अनुसार दुखी होना, नेंद नावना, रोना, शोक दे हलके फुलके लचनाच शामल हान। DSM-4 दे दिशाद निर्देशाविच सदारन शोक जा मुख तनाव दे लचनाविच सपष्ट अंतर दसे गाय हान। Richard Friedman, M.D.D.The New England Journal of Madison बारे लिख दे हुए कैन दे हन। के DSM-5 दे नमे मापदांड उना तांद रुस्त लोग का जो थोड़े जे परिशाँजा दुखी हन। नो एक उत्तम उमीदवार बना देन दे हन। जिनानो एंटी, डिप्रेस्ट या मानसिक रोगानो दूर करनवालियां दवाईयां लिखियां जा सकते हैं। Richard दे अनुसार एंडी एसम-5 दवाईयां दवाई कंपनियां दे लई एक वर्दान साबित होएगा। क्योंकि गयर ज़रूरी एंटी, डिप्रेस्ट, डिप्रेसेंट्स दे, एंटी, सैक, कोटेक्स दी वर्दोन उत्षाद करेगा। जोके मुखरूट तना होते बेचैनी देली वर्दोन चलियां दियां चांदियां। रिचर्ड इस गलवल वीतियां दिवनां चांदियां के अमरीकाच हरेक साल 2.5 मिलियन लोकां दी मौत हुन दियां। इना दी वजानाल शोक्च डुग जानवले लोकां दी संख्या इस तो भी केते वद्ध है। इह हुई शोक ग्रस्त लोकान जिनादा इलाज करके दवाई कंपनियां लाब उठाणां चांदियां। इदेले ही डॉक्टरानू American Psychiatric Association ते उना वलो बनाए गए। नवे माप दंडांदा तानवाद करना हुएगा। रोग जिनानू तेल तो ताड बना देता जानदा है। APA नू स्मुच्चे रूप वेच American Psychopharmacological Association क्या जाना चाहिद है। क्योंकि उस सारियां मानसिक बिमारियां दा इलाज केवल ते केवल दुवायां नू इमन दे हनुच्चे रूप दुख्धाई खबरे वी है के APA नवियां नवियां बिमारियां दी खोज करन्च दुवाई उध्योग दे नाल निरंतर ता नाल काम कर रही है । जो समें समें ते, medical साहित विच शामल कीती जान दी है, उदारन वजो, पहला, ज़े तुसी बहुत ज्यादा खरीद कर दी हो, तो तो अनू compulsive shopping disorder है, दूसरा, ज़े तो अनू गुणा कर दी होई प्रेशा नहीं हुं दी है, तो तो अनू dyscalculia हो सकता है, तीसरा, ज़े तुसी web surfing वेच ज्यादा समाबर्तीत कर दी हो, तो तुसी internet addiction disorder नल ग्रस्त हो, ज़े तुसी बहुत ज्यादा कसरत करन दा मतलब है, कि तुसी bygorexia जा muscle dysphomy आतू, muscle dysmorphia तो पीड़तू, ते जे तु अनू 13 नंबर तो डर लगदा, ते संभव है कि तु अनू dyskideka phobia है, इन नमियां बिमारियां जे वद तो वद लोकां वेच मिलन लगियां, तो DSM दे अगले अंकान शामल हो जानेगी है, कि सेवी विहार जाविकार होते, तो निश्चित रूप ची बिमारी जा रोग मन लई जाएगी, ते DSM वेच सुबाव की शामल कर ले जाएगी, DSM दे शामल 297 मानसिक रोगां विच्चों, कोई एक रोग विए जया नहीं है, जो के पौतिक तोरते माप प्या जा सके, दुजे शब्दांच क्या जा सकता है, ए रोग पूरी तरह नाल विशा पूरखन, एक साइकेट्रिक पैनल विच बैठ के मन मर्जी नाल, DSM च दित्ते गए मानसिक विकारां दे लच्चनानू, बिमारियां च तब्दील कर दितता जान्दा है, उना दा कोई पैमाना या माप धंड नहीं हुन्दा, मतलब साफ है, ए लोग दवाईयां दे हिसाब नाल, नमिया नमिया बिमारियां दे कोज कार रही हैं, नमिया नमिया बिमारियां दे खोज कार रही हैं, ना के बिमारियां दे लई दवाईयां दे. अज किसे वी मनोवी ग्यानिक नू मिलन दा मतलब है, तुसी क मनो रोगी हो, तो अड़ा एक सदारन, अससादारन विहार भी एक विकार जा रोग दे रूप्ट देख्या जाएगा, एस गाल्दियां शत प्रतिशत संभावनावा हन, के तुसी किसे मनो विज्यानिक दे क्लिनिक विच्चों एक मनो रोगी दा तम गाला के इबार आओगे, तो अड़े हाथ वेच लाजमी रूप्ट बहुत लम्मा दुवाईयां दा एक चिठा होएगा, तो अड़े विहार नू किस तरह सदारन कीता जाए, किस तरह तुसी अपने जियों टांगच कुछ तब्दिली लाके खुद नू सदारन कर सक देओ, एस खौन दी बजाए, कोशिश एही रहन दी है कि तो नू एक असान जया तरीका दस लिता जाए, तो ओ ए दवाईयां दा सेवन, ए तरीका असान ही नी, बलके उनना लई, लाबदायक ते अकर्शिक भी है क्योंकि इस ते नाली मनो विज्ञान कांदे पविखदियां अनिक कांद लाबदायक संभाव नमा जुडियां हान। मनुख दे वक वक तरांदे अचार ते विहार नू एक मानसिक बिमारी दा रूप देन दा एक फंडा दवाई कंपनियां लई, काम ते नू साबत होया है। मार्केटिंग परफेशनल विंस पैरी ने इनू एक कलादा ना देता है। दा आट आफ ब्राडिंग अ कंडिशन। की हो सकती है। वडियां कंपनियां दा निंदन योग कम, रोगां दा निर्मान सिर्फ बालगां ते यसर नहीं पहुंदा, बल्के तवडे बच्यां ते भी निशाना साथता है। इक नमी पुस्तक बॉन विद जंक फूट डेफिशियंसी फ्लैक्स, कोएक्स अन हैक्स, पिंप द पब्लिक हेल्थ बढ़ियां दवाई कंपनियां दा पेद खोल दे हुई। उनना दे राज़ दस्दी है। किस तरह इना दी साजिश दे तैत मनुख दी सब तो कमजोर कड़ी। उनना दे मसूम बच्चे जालच फास जान दे है। अल्ट्रा नेट दे अनुसार बालच कित सा जो कदे एक सदारंजी मुहारत मनी जान दी सी। अज फार्मा इंडस्ट्री दे ले एक बेहद सरगरम ते लाव दा एक बजार बन चुकी है। सीजोफ्रीनिया वरगी बिमारी तो लेके चटचड़े बांजा अडियल वतीरे तक दौई कंपनियां दे कोल हरेक बच्चे ली कोई ना कोई गोडी जा दौई है। इस सब एक वदिया मार्केटिंग दा इनतीजा है। आज दा एक चोटा बच्चा भी मनी बंबुच तबदील हो गया है। लेके ने खोया के में मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जेन आलसिन केंदी हैं। यह बहुत ही असान है। बच्चे आनु स्कूलान छोटिय अमुटीय अनते कलिफ़ा देली मेडिकल रुम तो दवाइया लैंड दी दभा पाया जानदे है। कराँच दवाइया लैंड ली उना उते माता पिता जा निग्राना दा दभा होंदे है। हस्प्ताल जानते डॉक्टर भी उना उते दव पावो द्वाई कंपनियां दे जीवन पर दे गाख बन जान दे हैं। जीवन पर दे गाख बन जान दे हैं। जीवन पर दे गाख बन जान दे हैं। एक शर्मनाग गाल है के बहुते मनोविज्ञानक सलाल इखंचे निरुजे होई हैं। के उननोव अपनी जानकारी नवयाउन दीवी जरूरत मैसूस नहीं हूं दी। हाली विट BMC psychiatry विट परकाशित एक रिसर्च पाया गया है। बहुते गंबीर मानसिक रोगानाल गरस्त नाबालग लड़के लड़कियां विच वाइटमिन दी दी काट पाई गई है। क्योंकि VITAMIN D मानसिक वीकासली भीध जरूरी है। एस रिसर्च दे अनुसार, VITAMIN D दी काट't नवालग लड़के लड़कियां, मानसिक रोगी हों दीयां समभाव न आमानूं चार गुणा वदा दन दी है। एस रिसर्च दे अनुसार, Mental Health, Clinical Church and वले बच्चियां विच, विच्छी विच्छ वीटामईण दी वात्रा बहुत ही खतरनाग ठाग नाल काट पाई गई, ना बालग लड़कियां विच येदी मातरा के वल VNGIML ओड़कियां विच दस NGIML पाई गई, ये दी सदान रेंज ती तो चुहत्तर एंजी या मेल है कोई भी बच्चा जो असाधारन मानसिक ते भी हारकल अच्छन दिखा रहे है उन्हों अपना वाइटमिन डी लेवल चेक करोना चाहिद है एक स्टैंडर्ड टेस्ट पाव परमानेत जांचोनी चाहिद है पर डाट्रां ते मनोविज्ञान का मलो इन्हों अन्गोलया किता जा रहे है कई खोजकार जाने ये साबत किता है के बाचे मिन डी दी काटनों दूर करन्तों बाद कई मानसिक रोगियांट सुदार आ गया जे अपन शोक अवस्था दी गाल करिये शोक किन्ना कुछ इंता जनक है तक कह सकते हैं के शोक दी तेजी होली-होली समय देनाल कट दे होई समाप्त हो जान दिये पर दस्तो वी प्रतिशत लोकानों सदारन हो वेच कुछ मिहिनने जा साल भी लग जान दे हैं इक खोज दे मुताबिक लम्मे समय तक चलन वड़ा शोक एक आदतवां काम कर दे हैं तिसाड़ा दिमाग जाने अन जाने च उसी अनांद च मस्तरेन लग दे हैं इता मतलब ही है जे तुसी शोग तो बार निकलना चौन देओ ता हेठा दित्ते गए सुजामां दा पालन करो ये बहुत ही लाद दाएक होईगा पहला तो तुसी ये जान लओ के शोग रूपी हनेरे विच्चों बार ओना इना सैज नहीं हुंदा पर हरेक मनुख इस काली गुफा दे हनेरे जो बार निकलन्ट समरत है चे मीन्या दे अंदरी तो अनुए इस काली गुफा दे दुजे कोने उते रोशनी दियां किरना दिखाई देन लगण गिया ते तुसी अपने सकारातमक मनुबलनाल शोक अवस्था तो पार जा सकते हो शोक अवस्था दे दौरान कसरत बहुत मददगार साबत हुंदी है ते आन ते योग भी मनुख नो तनाव रहत रख दे हन हमेशा याद रखो कि तो अड़ा सरीर जान दिमाग तो अड़े खान पीन उत्ते निर्बर कर दे जे तो अड़ा अहार वदी है तो तो अनू कोई भी मानसिक रोग नहीं केर सकता अहार तो इलावा वदीया जापर पूर नींद लेना भी ज़रूरी है जे तो उसी दुनिया दी सब तो वदीया खुराक ले रहे हो ते लेकिन ठीक तरह सौ नहीं रहे ता ये तो अड़े मानसिक असंतोलन्दा कारण बन सकता है निचोड़े है कि तोसी वदीया खुराक गस्रत नेन्द ते कारात्मिक सोचनाल किसे भी शोक वस्था विचो असानी नाल बार निकल सकते हूँ, जो के अगे चलके मानसिक असंतुलन्दा कारण बन सकते हैं। सोशल फोबिया। चोथा, हड्डियां कमजोर होना, एक फैक्टर है पर इनू बिमारी दा रूप दे दता गया। आस्टियो पोरोसेस, पन्जवा, प्रापत करण जा बनाई रखन वेच मुष्किल, इरेक्ट्राइल डिस्फंक्षन, छेवा, जिना और तानू सेक्स वेच ज्यादा रुची नहीं है, फीमेल सेक्सुल डिस्फंक्षन, चत्वा, वद्धे बच्चेयां दे मूड वेच तब दिली, Bipolar in Children, अठवा, और तांच मावरी तो पहला हून वला तनव, प्रीमेंस्टिल डिस्फोरिक डिसॉर्डर, नौवा, बिना कारं तो लता हलोना, रेस्टलिस लेग सिंड्रोम, दस्वान, साट साल दी मुर्तु बाद मानसिक असंतु लंदी पावना, सैकोसिस रिस्क सिंड्रोम, ज्यान वांपो लंदी आदत, माइल्ट का गिंटिव इंपेर्मेंट, बारवा, खोंच गुलुकोस दा पदर सदारंतो वद्ध होना, प्री डाइबेटीज, तेरां पैरन दे अंगुठे दे नौन्च लॉग, टोनेल फंगस, चौद वां, कदे-कदे चाती च जलन, gastroesophageal reflux disease, GERD, पंदरवा, बालगांदा कामविट मनना लगना, पुलना या इका अगरता दी काट, मतलें, adult attention deficit hyperactivity disorder, सोलवा, शरीर्च बिनाकारन थके वांते दर्थ, फाइब्रोमाइल्जिया, स्तारवा, साच बद्भू, halitosis, अठारवा, चाली-पंताली सालतो बाद मावरीद पंदोना, मिनुपोस, उन्निमा, गड़ी तेश्च लॉन दियादत, road rage, वीमा, बार-बार flush जान दी चा, overactive blood, इकीमा, ज्यादा कसरत करंतो बादिक, अथलेट देचे रेते चर्बी दी काट, रनर्स फेस, बाइमा, बहुती खरीदारी करंदी आदत, compulsive shopping disorder, तैमा, मर्दाविच, टेस्टो, टेरोन दी कट मात्रा, लोटी, चाविमा, ज्यादा internet surfing करना, internet addiction disorder, पच्चिमा, गणित हाल करदे होई मुश्कल, dyscalculia, चाविमा, बहुत ज्यादा सफाई पसांत होना, किसे भी कामजा गाल्दी डूंगाई जाना, या पर्फेक्शनिजम, obsessive, compulsive, personality disorder, तैमा, ज्यादा समाबित होना, मसल दिस्फोमिया, तैमा, तेरा नम्बर दा दर, इस, ट्रिसकाइ डिकाफोबिया, तैमा,